नमस्कार दोस्तों, मैं शिल्पी UPSC current affairs की सीरीज में आप सबका स्वागत करती हूँ। आइए समझते हैं खबरों में बने हुए Plastiglomerate चट्टानों को। हाल ही में समुद्री जीव विज्ञानियों की एक टीम को andaman & nicrobar द्वीप समूह में समुद्री कचरे की नियमित निगरानी के दौरान plastic की चट्टान के टुकड़े मिले थे। plastic की बनी चट्टान के ये टुकड़े एविस द्वीप पर ये मिले हैं। plastic की बनी चट्टानों को Plastiglomerate के रूप में भी जाना जाता है। भारत में Plastiglomerate में पाए जाने की ये पहली घटना है। पिघला हुआ plastic जब चट्टान के टुकड़ों, रेत के दानों, plastic के मलबे और जैविक सामग्री आदि के साथ ठंडा होकर कठोर चट्टान जैसा बन जाता है तो इसे Plastiglomerate या plastic की बनी चट्टान भी कहते हैं। यह plastic प्रदूषण का एक नया रूप है। वर्ष 2014 में पहली बार इसकी खोज हवाई के कामिलो बीच पर की गई थी। andaman & nicrobar द्वीप समूह के एवस द्वीप से मिले Plastiglomerate के प्रयोगशाला विश्लेषण से पता चला है कि ये चट्टान दो बहुत ही सामान्य रूप से उपयोग की जाने वाले plastic पॉलीमर और पॉलीथाइलीन और पॉलीविनाइल क्लोराइड से बनी है। आपको बता दें कि पॉलीविनाइल क्लोराइड plastic का दुनिया में तीसरा सबसे व्यापक रूप से उत्पादित किया जाने वाला सिंथेटिक बहुलक है। हर साल लगभग 40 मिलियन टन से अधिक पीवीसी plastic का उत्पादन किया जाता है। मुख्य रूप से पीवीसी plastic का उपयोग दरवाजों, खिड़कियों और पाइप के निर्माण में किया जाता है। दिलचस्प बात यह है कि 2011 की जनगणना के अनुसार एवस द्वीप पर सिर्फ दो लोग रहते हैं और दोनों ही पुरुष हैं। समुद्री plastic प्रदूषण के अन्य नए रूपों में plastic क्रिस्ट, समुद्र की चट्टानों पर जमी plastic की परत, पायरोक्लास्टिक, जले हुए plastic जो कंकड़ की तरह दिखते हैं आदि इसमें शामिल हैं। एल्सेवियर पत्रिका द्वारा प्रकाशित हालिया शोध के अनुसार समुद्री plastic प्रदूषण वैश्विक संकट में बदलता जा रहा है। बढ़ते समुद्री plastic प्रदूषण के कारण हर साल हजारों समुद्री पक्षी, कछुए, सील और अन्य समुद्री स्तनधारी plastic खाने या उसमें फंसने के कारण मारे जा रहे हैं। शोधकर्ताओं को हाल ही में ब्राजील के तट से 1140 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण अटलांटिक महासागर में स्थित एक दूरस्थ द्वीप ट्रिनेड पर plastic चट्टानों की खोज की सूचना दी थी। ट्रिनेड द्वीप लुप्तप्राय हरे कछुओं के लिए काफी प्रसिद्ध है।